Hello friends, welcome back to YouTube channel. आज का जो टॉपिक है वो है notepad के बारे में, जो Microsoft विंडो में हमारा notepad का जो सॉफ्टवेयर होता है। तो सबसे पहले हम रन में जाते हैं और रन में लिखते हैं notepad. हमने यहाँ पे पूरा लिखना है notepad. यहाँ पे notepad हमारा ओपन हो जाता है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ऊपर पांच ऑप्शंस दिख रहे हैं, फाइल्स, एडिट, फॉर्मेट, व्यू और हेल्प। तो सबसे पहले हम फाइल में चलते हैं, न्यू पे क्लिक करते हैं। तो जैसे ही आप न्यू पे क्लिक करेंगे तो नॉर्मल न्यू ब्लैंक पेज ही आता है। तो हम यहाँ पे कुछ भी लिख, जैसे हमने विंडो को बड़ा किया है तो इसको आप बड़ा भी कर सकते हैं। यहाँ पे जो ऑप्शन होते हैं तीन, तो मिनिमाइज़ का, मैक्सिमाइज़ का और क्लोज़ का, ये वाले तीन ऑप्शन, तो इनका तो वैसे सबको पता ही होता है। तो इनसे हम इसको मैक्सिमाइज़, मिनिमाइज़ और क्लोज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम फ़ाइल में जाके हम अगर ओपन करना चाहें, हमने कोई notepad में फ़ाइल बना रखी है, फ़िलहाल यहाँ पे कोई फ़ाइल है नहीं, तो हम फ़िलहाल अभी इसमें चेक कर लेते हैं। तो इसमें कोई फ़ाइल नहीं है, तो हम एक फ़ाइल अभी बना लेते हैं notepad में, तो फिर हम उसको सेव करके ओपन करके देखेंगे। तो चलिए चलते हैं, एक यहाँ पे हम कुछ भी लिख लेते हैं। यहाँ पे वैसे हमने notepad के लिए लिख लिया यहाँ पे, इसको हम सेव कर लेते हैं। यहाँ पे हम इसको डेस्कटॉप पे notepad के नाम से सेव कर लेते हैं। ये सेव हो गया। अब हम ओपन करके देखते हैं तो ये देखिए notepad वन के नाम से यहाँ पे सेव है। तो यहाँ से हम कोई भी notepad की फ़ाइल ओपन कर सकते हैं। फिर से न्यू फाइल लेते हैं, ओपन करते हैं, तो ये देखिए यहाँ से हम ओपन कर सकते हैं। उसके बाद सेव हमने कर लिया है। सेव एज, सेव एज से हम इसी notepad की कॉपी बना सकते हैं। जैसे हमने इसमें कुछ एडिट किया, हम चाहते हैं कि मेन उसमें जो हमारी है notepad उसमें चेंज ना हो। उसके बाद हमने कुछ इसमें लिखा, जैसे यहाँ पे हम लिख रहे हैं, यहाँ पे हम इसको सेव एज करेंगे। अगर हम सेव कर देंगे तो उसी के ऊपर ही रिप्लेस हो जाएगा। हम इसको डिफरेंट नेम से यहाँ पे हम notepad टू लिखा और सेव कर दिया। तो यहाँ पे हम देखेंगे डेस्कटॉप पे, ये देखिए यहाँ पे एक notepad और notepad टू के नाम से जो है दो फाइल्स आ चुकी हैं। तो सेव एज का काम यही है कि मेन कॉपी में कुछ भी एडिट करके हम उसकी कॉपी बना सकते हैं। उसके बाद पेज सेटअप है प्रिंट के लिए, अगर हमें पेज सेटअप करना है, जैसे हमें किस तरह के पेज पे इसको प्रिंट करना है, तो यहाँ पे लेटर बाय डिफ़ॉल्ट है और यहाँ पे हर तरह के पेजेस के साइज़ आपको दिख रहे हैं। तो जैसा भी आपके पास पेज है, जैसे लीगल है यहाँ पे आप देख रहे हैं, तो जैसा भी आपके पास पेज है और आपके प्रिंटर में लगा हुआ है तो उसको वही सिलेक्ट करके आप प्रिंट निकाल सकते हैं। फ़िलहाल हम यूनिवर्सल जो साइज़ है ए फोर वो सिलेक्ट करेंगे यहाँ से। ए फोर जो है वो हर जगह पे यूज़ होता है। ये यहाँ पे हम ए फोर सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे पोर्ट्रेट और लैंडस्केप है, ये साइड में आप देख भी रहे हैं राइट साइड में। यहाँ पे आप ये यहाँ पे पोर्ट्रेट है, यहाँ पे आप लैंडस्केप कर देंगे तो लैंडस्केप में पेज आपके पास आ जाएगा। उसी तरह से आप उसमें टाइप करेंगे तो उतना ही स्पेस वो दिखाई देगा। यहाँ पे मार्जिन्स हैं कि आपने लेफ़्ट राइट टॉप और बॉटम में कितना कितना स्पेस छोड़ना है। और यहाँ पे हेडर और फुटर है कि प्रिंटर में ही वो हेडर फुटर आता है। आप यहाँ पे हेडर में हम जैसे यहाँ पे लिख देते हैं, कुछ भी लिख देते हैं, फिर हम चेक भी करेंगे क्या वो प्रिंट में हमारे पास आएगा। यहाँ पे इम्पोर्टेंट लिख देते हैं और फुटर को हम डिलीट कर देते हैं। सिलेक्ट किया और हम इसको डिलीट करके ओके कर देते हैं। अब हम जो इसका नेक्स्ट ऑप्शन भी है, हम इसको पेज सेटअप के बाद प्रिंट करते हैं। प्रिंट पे हम क्लिक करेंगे। जैसे हमने फाइल्स को ओपन किया और यहाँ पे जाके हम प्रिंट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको जो भी प्रिंटर है वहाँ पे आप उस प्रिंटर सेलेक्ट करके प्रिंट कर सकते हैं। फ़िलहाल हम यहाँ पे देख रहे हैं एक nitro pdf क्रिएटर है, तो इसके थ्रू हम उसका pdf क्रिएट करेंगे। वो एक तरह से आपको प्रिंटर का ही दिखाएगा कि प्रिंट होके कैसा लगेगा। ये पूछ रहे कि pdf क्रिएट करें तो उसको सेव कहाँ करें, हम डेस्कटॉप पे ही इसको सेव कर लेते हैं। तो प्रिंट कैसा दिखेगा ये सॉफ्टवेयर आपको शो कर देगा कि प्रिंट कैसा दिखेगा। हमने nitro pdf क्रिएटर के थ्रू इसको चेक करने के लिए हमने इसको यूज़ किया है। ये अपने आप ही इसको क्रिएट करने के बाद ओपन कर रहा है। आप एक तरह से समझ सकते हैं कि ये इस तरह का प्रिंट आपके प्रिंटर से आता। या आपको जो स्क्रीन पे दिख रहा है, देखिए हेडर में हमने वहाँ पे notepad में कुछ नहीं लिखा था, यहाँ पे फिर भी इम्पोर्टेंट दिख रहा है क्योंकि हमने हेडर लगाया था। हेडर एक्चुअल में notepad में दिखेगा नहीं आपको, बट वो हिडन होता है, पर जो भी आप लिख देंगे वो प्रिंट में आएगा। तो उसके बाद प्रिंट के बाद एग्जिट, इससे आप एग्जिट कर सकते हैं notepad को।
एक और चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं कि न्यू के साथ उसकी कमांड्स लिखी हुई हैं। जैसे देखिए न्यू के बाद लिखा कंट्रोल प्लस एन, ओपन के साथ कंट्रोल प्लस ओ, सेव के साथ कंट्रोल प्लस एस और प्रिंट के साथ कंट्रोल प्लस पी। तो ये सब कमांड से भी आप सारा काम कर सकते हैं कीबोर्ड की हेल्प से। आपको माउस से ही ज़रूरी नहीं है कि आप सारा काम माउस से ही करें। तो हर एक कमांड उसके सामने लिखी हुई है बटन के सामने। यहाँ पे सब हाईलाइटेड नहीं है। हम एडिट के ऑप्शन में अगर बात करें तो ये जो ऊपर के ऑप्शंस हैं ये सब हाईलाइटेड कब होते हैं, जब भी कोई चीज़ हो सिलेक्ट होती है या हम कोई चीज़ नहीं लिखते हैं। सबसे पहले जैसे है अंडू का, अंडू का जो है कंट्रोल प्लस जेड उसकी कमांड होती है। तो हम जब कोई भी चीज़ करते हैं और हम सोचते हैं कि वो हमसे कुछ गलती से हो गया, तो उसको हम डायरेक्ट अंडू कर सकते हैं कि हम ये चीज़ करना नहीं चाहते। जैसे हम कमांड ही लिख रहे हैं यहाँ पे notepad में आगे, अंडू की है, कट की है, जैसे कंट्रोल प्लस एक्स, और कॉपी की है कंट्रोल प्लस वाई। तो अब हम कंट्रोल जेड वाली सबसे पहले यूज़ करके देखेंगे कमांड की, उससे क्या होता है। जैसे ये देखिए अब ये हाईलाइट हो गया अंडू, जैसे हमने किया तो उसके बाद वाली जो चीज़ हमने लिखी थी तो वो गायब हो गई। यहाँ पे देखिए फिर से हम कंट्रोल जेड दबाते हैं, फिर से वो चीज़ आ जाती है। तो इसमें कंट्रोल जेड बस लास्ट वाले बटन, लास्ट वाली उस पर ही काम करता है, जो आपने लास्ट में लिखा है सिर्फ उसी पे काम करता है। यहाँ पे जैसे हमने कॉपी किया, कॉपी को वाले शब्द को सिलेक्ट किया और राइट क्लिक करते हैं तो उसमें भी सारे ऑप्शंस आ जाते हैं जो भी एडिट में थे। यहाँ पे हमने कॉपी को सिलेक्ट किया और को कट कर लिया, फिर राइट क्लिक करके पेस्ट कर दिया। तो कि कट कॉपी करने से पहले उसका सिलेक्ट होना बहुत ज़रूरी है, तभी वो चीज़ कट या कॉपी हो पाती है। और कट या कॉपी होने के बाद ही आपका पेस्ट का ऑप्शन हाईलाइट होता है, क्योंकि पेस्ट करने के लिए आपके पास कट या कॉपी की और कोई ना कोई मैटर होना चाहिए। तो ये जो आपके शुरू के हैं undo, control X, control C, उसके बाद ये हमने फिर से राइट क्लिक करके पेस्ट कर दिया, क्योंकि कॉपी हुआ पड़ा था मैटर, को कॉपी वाला शब्द ही कॉपी हुआ पड़ा था इसलिए वो पेस्ट हो गया। अब हम नेक्स्ट करते हैं, पेस्ट की कमांड लिख देते हैं। इस पर notepad हम बनाना चाहते हैं जैसे कमांड्स का, तो यहाँ पे हम लिख रहे हैं कंट्रोल प्लस वी, जिससे पेस्ट होता है। आप कीबोर्ड में कंट्रोल प्लस वी दबाएंगे तो वो पेस्ट हो जाएगा। उसके बाद डिलीट, डिलीट के लिए भी आपको सिलेक्ट करना ज़रूरी है। जैसे हमने सिलेक्ट किया, कॉपी हमारा डबलिंग में है, हमने सिलेक्ट किया, डिलीट का बटन दबाया तो डिलीट हो गया। तो इसको हम सिलेक्ट कर रखे हैं, देखिए यहाँ पे ये डिलीट का हाईलाइट हो जाता है तो डिलीट कर देते हैं। तो कंट्रोल जेड से फिर से हम इसको वापस ले आए। अब नेक्स्ट ऑप्शन है फाइंड का। फाइंड का भी कंट्रोल एफ लिखा हुआ है कि कंट्रोल एफ आप दबाएंगे तो फाइंड हो जाएगा। फाइंड का जो ऑप्शन है वो काम आता है कि आपके notepad में कोई भी चीज़ है, आपको बहुत बड़ा कोई notepad है उसमें फाइंड करना, आप एक एक लाइन तो पढ़ेंगे नहीं, तो कंट्रोल एफ दबाएं, इस तरह से विंडो खुलेगी। यहाँ पे आपने लिखना है, जैसे हम नोट्स लिख लेते हैं यहाँ पे कि हमें जो इसमें नोट्स वर्ड है वो ढूंढना है कि नहीं है। नोट्स लिखा, पर हम इस पर क्लिक कर रहे हैं तो क्या दिखा रहा है, कैन नॉट फाइंड नोट्स, क्योंकि आप नीचे ऑप्शन देखेंगे डायरेक्शन, वो डाउन पे लगा हुआ है, जो सिलेक्ट मार्क है वो डाउन पे है, और जो हमारा कर्सर है, जो नोट्स है ये ऊपर है, अप साइड में है। और जो फ़िलहाल हमारा कर्सर है, देखिए आप फाइंड के बाद हमने कंट्रोल एफ जो लिखा था notepad में, यहाँ पे कर्सर वहाँ पर लिंक कर रहा है, तो उसके डाउन में तो कोई भी नोट्स लिखा नहीं हुआ, तो हम यहाँ पे अप पे टिक मार्क लगाएंगे, ये डाउन की जगह हम अप पे टिक मार्क लगाएंगे, फिर फाइंड करेंगे, देखिए नोट्स फाइंड हो गया, उसको इसने हाईलाइट कर दिया कि एक नोट्स नाम का इसमें वर्ड है। तो यहाँ पे मैच केस की मान लो कि नोट्स के साथ कुछ और स्पेलिंग लिखी हुई है, तो उस केस में सिर्फ नोट्स नोट्स को ये फाइंड कर दे तो आपका ये काम हो जाता है। अब फाइंड के बाद हम चलते हैं फाइंड नेक्स्ट, मतलब एफ, एफ थ्री की कमांड से आप इसी शब्द को दोबारा ढूंढना चाहते हैं, तो नोट्स एक बार तो मिला हुआ है, नेक्स्ट कोई नोट्स है नहीं, तो इसलिए एफ थ्री की हम एफ थ्री प्रेस कर रहे हैं, तो नेक्स्ट ये कोई भी नोट्स इसमें नहीं ढूंढ पा रहा है, और वही उसी हिसाब से यहाँ पे मैसेज भी दे रहा है। उसके बाद रिप्लेस है कंट्रोल प्लस एच की, उसमें कंट्रोल प्लस एच से हम कोई भी शब्द को रिप्लेस कर सकते हैं। यहाँ पे भी हम क्लिक करके भी खोल सकते हैं विंडो को, या फिर कंट्रोल प्लस एच दबा के डायरेक्ट वहाँ से भी ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम वैसे लिख भी लेते हैं कि रिप्लेस की क्या कमांड है, कंट्रोल प्लस एच, क्योंकि आप लिखते जाएंगे तो आपको ये थोड़ा बहुत याद भी होते रहेंगे। कोई भी कमांड है सिर्फ याद मत करें, उसको लिखें ज़रूर ताकि आपके दिमाग में वो बैठती रहें। तो यहाँ पे हम देखिए लिख रहे हैं नोट्स की फाइंड what, क्या फाइंड करना है, नोट्स फाइंड करना और रिप्लेस करना है हमें इसको डॉक्यूमेंट में। यहाँ पे हम लिख रहे हैं डॉक्यूमेंट्स, और यहाँ पे हम करेंगे फिर फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक, ये हमें फाइंड हो गया ऊपर देखिए नोट्स, और रिप्लेस पे क्लिक कर देंगे तो उसको रिप्लेस में इसने नोट जो नोट्स लिखा होता है डॉक्यूमेंट देखिए ऊपर कन्वर्ट हो चुका है। तो उसके बाद ये कह रहा है कि कोई और नोट्स नाम का जो वर्ड है इस notepad में नहीं है। उसी तरह से आप रिप्लेस ऑल उसमें ऑप्शन था, अगर नोट्स नाम की और भी शब्द होते रिप्लेस ऑल पे आप क्लिक करते तो वो सब रिप्लेस हो जाते। अब कंट्रोल जेड करके हम इसको फिर से नोट्स में ले आए हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है इसमें दोस्तों गो टू, कि हमें किसी शब्द पे डायरेक्ट जाना है या लाइन पे जाना है। यहाँ पे रो है कि हमें किस लाइन नंबर पे जाना है। यहाँ पे जैसे हमने तीन भरा तो देखिए आप ये कट के आगे ब्लिंक कर रहा है cursor, direct third number row पे चला गया। तो गो टू की हम यहाँ पे कमांड भी लिख देते हैं ताकि हमें ये याद होती रहे, कंट्रोल प्लस जी। फिर से हमें कंट्रोल प्लस जी प्रेस किया। यहाँ पे हम चाहते हैं कि हम डायरेक्ट जो लाइन नंबर चार पे हम चले जाइए। आप देख रहे हैं कॉपी जो वर्ड लिखा हुआ है चार नंबर लाइन पे है, तो डायरेक्ट चार नंबर लाइन पे चला गया।
तो उसके बाद हम सिलेक्ट ऑल, कंट्रोल ए जो है उसकी कमांड होती है, तो सिलेक्ट ऑल से सारे के सारे शब्द सिलेक्ट हो जाते हैं। हम कंट्रोल ए प्रेस करके देखते हैं। सिलेक्ट होने के बाद आप इसको कट करके कॉपी करके पेस्ट भी कर सकते हैं। देखिए हमने यहाँ पे सिलेक्ट ऑल किया, कट किया, फिर से हम इसको कंट्रोल we करके पेस्ट कर रहे हैं। उसके बाद हम जाते हैं कि इसमें टाइम और डेट आ जाए। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, ये देखिए कंट्रोल जी के बाद यहाँ पे टाइम और डेट आ गया। अभी प्रेजेंट का जो भी हम इस पर सिस्टम का जो टाइम है वो सब आप इस इसमें आ जाता है। हम इसको सिलेक्ट करके डिलीट कर देते हैं। उसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ, फॉर्मेट की तरफ। यहाँ पे हम सबसे पहले वर्ड रैप है, ये थोड़ा सा हम अपने टेक्स्ट का जो साइज़ है वो बड़ा कर लेते हैं पहले, ताकि आपको थोड़ा सा और अच्छे से समझ में आए कि वर्ड रैप काम कैसे करता है। तो हमने इसको सिलेक्ट किया और फ़ॉन्ट में गए। ये ये देखिए यहाँ पे फ़ॉन्ट में दिखा रहा है कि हमारे पास इस तरह के फ़ॉन्ट है। हम इसको जैसे ये वाला फ़ॉन्ट ले लेते हैं और यहाँ पे इसको इटालिक भी कर देते हैं थोड़ा, और ये फ़ॉन्ट का साइज़ है। यहाँ पे हमने इसको अट्ठाईस कर दिया और ओके प्रेस कर दिया। ये वो जो notepad में लिखा हुआ था वो सब उसी हिसाब से फ़ॉन्ट और साइज़ के हिसाब से हो चुका है। ये अब जब हम विंडो को छोटा करते हैं तो वर्ड रैप क्या करता है, जितना भी मैटर है वो सब आपको सामने दिखेगा। अब जैसे हम इसको सिलेक्ट किया, वर्ड रैप हटा दिया, तो इसके जो इट्स फ्री के बाद आप जो लाइन थी वो आपको नहीं दिख रही। इसको जब आप खोलेंगे तो ये देखिए यहाँ पे आपको दिखेगी। और यहाँ पे जब आप इसको सिलेक्ट ऑल करके फिर से वर्ड रैप पे क्लिक कर देंगे तो जो भी मैटर होगा आपको दिखेगा, कुछ भी हाइड नहीं रहेगा। आपको notepad जितना भी आपने खोल रखा है उसमें सब में वो सारा मैटर आपको दिखेगा। यही वर्ड रैप का काम होता है। तो फॉर्मेट के बाद आ, हम चलते हैं व्यू पे। यहाँ पे व्यू पे, व्यू में देखिए स्टेटस बार है ओनली। ये स्टेटस बार तभी हाईलाइट होता है जब फॉर्मेट में वर्ड रैप पे टिक मार्क ना हो, मतलब आपको वर्ड रैप से टिक मार्क हटाना पड़ेगा, तभी आपका जो स्टेटस बार है ये वो notepad का वो आपको शो होएगा, जो कि notepad में नीचे होता है स्टेटस बार। तो हम वो भी करके देख लेते हैं। यहाँ पे हम फॉर्मेट पे गए, हमने वर्ड रैप हटाया। अब देखिए व्यू में स्टेटस बार हाईलाइट हो गया। हमने क्लिक किया, देखिए नीचे ये स्टेटस बार में यही दिखा रहा है कि ये लाइन नंबर वन में और कॉलम नंबर वन में हम हैं। सबसे पहले यू के आगे कर्सर जो है हमारा ब्लिंक कर रहा है, तो दो पे गए हम, ये देखिए नीचे लाइन नंबर टू में और कॉलम नंबर वन नीचे स्टेटस बार में दिखा रहा है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे तो इस तरह से स्टेटस बार का बस इतना ही काम होता है। उसके बाद नेक्स्ट जो उसमें ऑप्शन हेल्प का है, हेल्प में आपको notepad से रिलेटेड कोई भी हेल्प चाहिए तो आप वो वाली हेल्प इसमें ले सकते हैं ऑनलाइन, आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो। और फिर नीचे अबाउट notepad है, यहाँ पे ये बता देता है कि आपको किस विंडोज़ का ये notepad है।
व्यू हेल्प पे क्लिक करेंगे तो ये ऑनलाइन आपको ले जाता है, आपको notepad के बारे में किसी भी तरह का फंक्शन समझना उसके लिए। तो ये आज की जो वीडियो थी notepad के ऊपर थी। आप आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। कुछ फिर भी आपके पॉइंट्स ना क्लियर हुए हों तो आप कमेंट्स करके वो पॉइंट्स पूछ सकते हैं।